हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर 17। क्या कह रहा है देखो, a window is in the form of rectangle. ठीक है भाई, एक विंडो है जो कि रेक्टेंगल की शेप में है, मान लेते हैं ये विंडो है, स्क्वायर लग रहा है बट रेक्टेंगल मान लो। सरमाउंटेड ऑन सेमी सर्कल, इसके ऊपर एक सेमी सर्कल है, ऐसी होती है विंडो, ठीक है, वैसे तो कैसे भी हो सकती है बट ये ऐसी बता रहा है। तो सेमी सर्कल है तो एक सेंटर पॉइंट होगा और एक रेडियस होगी जो कि मैं आर मान लेता हूँ। If the perimeter of the window is 10, ठीक है, पैरामीटर मतलब पूरी बाउंड्री, एक लेंथ होगी इसकी, इसको मैं एक्स मान लेता हूँ और इसको मैं कुछ नहीं मान रहा हूँ because इसके सामने है, ये भी आर है, तो ये दोनों मिलके कितनी हो जाएगी, टू are हो जाएगी आपके लिए, ठीक है। अब ये जो गिवन कंडीशन है वो देखना, perimeter of window, perimeter of window सबसे पहले कितना है, 10। पैरामीटर का मतलब क्या होता है, ये पूरी boundary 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 boundary, ठीक है। कैसे करेंगे देखो, ऊपर वाली बाउंड्री का मतलब है सेमी सर्कल, है ना, circumference of semi circle. Semi circle क्या हो जाएगा आपको पता है, टू पाई are होता है, उसको मैं टू से डिवाइड करूंगा तो केवल पाई आर बचा। ये वाली एक्स और ये वाली एक्स मिला के टू एक्स हो गई, ये हो गई आपके पास टू are. बताओ समझ में आया क्या? देखो ये वाली हाफ तो हो गई आपके पास पाई आर, ये एक्स है और ये हो गई टू are, ठीक है, सब मिलके हो गया टेन मीटर। अब मैं इसमें से किसी एक वैल्यू को रिप्लेस कर सकता हूँ, या तो एक्स को या आर को, मतलब किसी एक के लिए वैल्यू फाइंड कर सकता हूँ। अगर मैं एक्स की वैल्यू फाइंड करता हूँ, देखना आप, तो पहले टू एक्स को यहीं छोड़ो, ten minus pi r minus two r, केवल एक्स का वैल्यू हो जाएगा ten minus pi r minus two r upon में टू, ठीक है सर, ये एक्स का वैल्यू आ गया, फर्स्ट इक्वेशन हो गई आपके। अब ये बोल रहा है find the dimension of the window, window की डायमेंशन निकालो। विंडो की डायमेंशन का मतलब लेंथ, ब्रेथ और ये ऊपर वाला, है ना। So that the maximum possible light is emitted. Maximum possible light तब आएगी जब मैक्सिमम पॉसिबल इसका क्या होगा, एरिया होगा। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर maximum possible light is emitted admitted when uh, maximum area of window, when area of window is maximum. अब आप थोड़ा सा ध्यान देना, विंडो का अगर आपको एरिया निकालना तो कैसे निकालते हैं, सबसे पहले तो एरिया ऑफ सेमी सर्कल निकालेंगे, तो हाफ और पाई आर स्क्वायर, ठीक है। फिर area of this rectangle, rectangle का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, तो लेंथ तो इसकी एक्स है, और ब्रेथ इसकी आपके लिए अभी टू आर है ये, ठीक है, समझ में आ गया। अब इसमें आप वैल्यू पुट कर सकते हो एक्स की, है ना, तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर देखो a equals to pi r square upon two plus two x r, two x r, और x की जो वैल्यू अभी निकाली अपने tan minus pi r minus two r, है ना, tan minus pi r minus two r upon में टू भी है क्या, ये लो, इस x की वैल्यू को भी यहाँ पुट करो, x का वैल्यू हो गया tan minus pi r minus two r upon में टू, और ये बाहर आर, ये कैंसिल आउट हो गया इससे। अब आप इस एरिया को देखो, ये मैंने यूज किया है फ्रॉम इक्वेशन वन आगे से, pi r square upon two plus r से मल्टीप्लाई कर दिया तो इसको tan r minus pi r square minus two r square, clear है। अब मुझे क्या करना है यहाँ पर, differentiate with respect to r. अगर मैं डिफरेंशिएट करता हूं तो हाफ और पाई ये तो कांस्टेंट है, इसको तो मत छेड़ो, आर स्क्वायर का करेंगे केवल टू आर होगा, टेन आर का ओनली टेन होगा, माइनस इसका कितना हो जाएगा टू पाई आर हो जाएगा, इसका कितना हो जाएगा टू टू ज़ा फोर आर हो जाएगा। समझ में आया क्या, टू से टू कैंसिल आउट। अब देखो कितना बचा, pi r minus two pi r plus ten minus four r. अगर आप देखो फोर टू पाई आर में से वन पाई आर जाएगा तो minus pi r plus ten minus four r. थोड़ा सा ध्यान देना, इस वैल्यू को मैं नेक्स्ट स्लाइड पर ले रहा हूँ, एक सेकेंड देखना क्या वैल्यू बची अपने पास। आ, यहाँ पर हो गया मेरा ए डैश। अब मुझे पॉइंट बनाना है तो नाउ मैं यहाँ पर पुट कर सकता हूँ ए डैश आर को जीरो। अगर जीरो पुट किया माइनस का pi r plus ten minus का four r equals to zero, तो सबसे पहले जो है टेन को वहां भेज दो, माइनस का कॉमन ले लिया प्लस का फोर आर में से और नेगेटिव टेन वहां चला गया, माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गया। आर कॉमन ले लिया तो फोर प्लस पाई बचा, है ना, फोर और पाई बचा। आर कितना हो गया ten upon four plus pi, ये निकल गया आपका रेडियस। बट ये रेडियस क्या मैक्सिमम जो कंडीशन के लिए है, तो उसके लिए आपको फिर से डबल डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। देखना ये वैल्यूज लास्ट आ गई कि मेरे पास सारी यूज। ओके, डबल डिफरेंशिएट करेंगे यहाँ पर इसका, तो minus pi as it is, r का वन हो जाएगा, टेन का कांस्टेंट जीरो हो जाएगा, minus four as it is, तो माइनस का फोर माइनस का पाई। अब मैं अगर इस डबल डैश के अंदर ये वैल्यू पुट करता भी हूं तो मेरे पास कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसके ऊपर, क्योंकि यहाँ पे आर है नहीं, ऑलवेज लेस देन जीरो। इसका मतलब Area of window is maximum when r equals to 10 upon 4 plus pi. बताओ समझ में आई कि ये वाली चीज क्लियर है यहाँ पर? तो ये मेरे पास क्या आ गई है, रेडियस आ गई। अब इस रेडियस से मैं क्या क्या फाइंड कर सकता हूँ, सारी चीजें फाइंड हो जाएंगी, सिर्फ सारी डायमेंशन फाइंड हो जाएगी, है ना। ये मीटर में रेडियस आई है मेरे पास। सबसे पहले आ जाओ आप, r equals to ten upon क्या था यार, फोर प्लस पाई। अब थोड़ा ध्यान देना, मैं फिर से डायग्राम बनाता हूँ। ये पूरा था टू आर, ये पूरा था एक्स, है ना, और ये जो वैल्यू है two pi r upon two यानी पाई आर, है ना। तो, तो पॉसिबल डायमेंशंस जो होंगी, required dimensions of window are, सबसे पहले तो सर, सेमी सर्कल, है ना, तो circumference of, circumference of semi circle, semi circle कौन है, पाई आर. तो पाई को हमने मल्टीप्लाई करना है ten upon four plus pi, कितना हो गया ten pi upon four plus pi metre. बताओ समझ में आया क्या? ठीक है। अगला है आपके पास नीचे base, base of window. Base of window क्या है, टू आर यानी two multiply ten upon four plus pi यानी कि twenty upon four plus pi metre. फिर हाइट, हाइट कितनी है, एक्स, एक्स की हमारे पास वैल्यू थी, है ना, एक्स की हमारे पास वैल्यू थी शुरू में ही टेन माइनस पाई आर, मैं लिखता हूँ ten minus pi r, ten minus pi r minus two r upon two. इसको आपको यहाँ पर वैल्यूज पुट करनी पड़ेगी यार, है ना, पीछे लिखना पड़ेगा या तो माने नहीं वाला ये। Ten minus pi r minus two r upon two, है ना, ठीक है। यहाँ देखो आर की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, ten upon four plus pi, फिर ten upon four plus pi, फिर अपॉन में टू। यहाँ एलसीएम ले लो आप इसका, तो टेन फोर प्लस पाई, ठीक है, एलसीएम हो गया माइनस का टेन पाई माइनस का ट्वेंटी अपॉन में two four plus pi. Open करो टेन और ये कितना हो जाएगा forty plus ten pi minus ten pi minus twenty upon में टू फोर इसको आप चाहो तो मल्टीप्लाई कर दो, कितना बच गया देखना, टेन पाई से टेन पाई चला गया, फोर्टी में से ट्वेंटी गया तो twenty upon two, four plus pi ten time, कितना आ गया ten upon four plus pi metre. बताओ समझ में आया क्या? ये डायमेंशन हो गए तीनों, बता देता हूँ मैं फिर से पीछे से। आ, एक तो आपके पास ये हो गया है, ठीक है, एक आपके पास ये हो गया है और एक आपके पास ये हो गया, ये तीनों डायमेंशन होगा। फिर से एक बार लाइन से लिख देना। Okay, so this is complete example number 17।